Desi Ayurved में स्वागत है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन की घंटी को दबाइएगा। दोस्तों, हम आज आपको बबूल कीकर के गोंद के औषधीय गुण के संदर्भ में चर्चा करते हैं। राज निघंटु में लिखा है कि बबूल के गोंद में लाल किस्म का गोंद अत्यंत गुणकारी माना जाता है। यह खांसी और संधिवात के सदृश रोगों में बरता जाता है। पेशाब में शक्कर के समान पदार्थ, सॉरी दोस्तों, पेशाब में शक्कर के समान पदार्थ निकलता हो तो यह खाया जाता है। कुछ लोग बबूल को गोंद को तिल के साथ मिलाकर खाते हैं। बबूल के गोंद को एक तोला पानी में पिलाना रक्त सिसार में लाभप्रद है। बबूल का गोंद तीन मासा पका गोंद नित्य द्रोहण दूध से सेवन करने से धातु क्षीणता दूर होकर वीरवर्धन होता है। क्षय रोग के लिए भी लाभ पहुंचाता है। बबूल के गोंद के छोटे छोटे टुकड़े करके गोघृत में भून ले। भूनने के बाद यह लाई की तरह फूलकर हल्का हो जाता है। फिर इसका पाउडर बना इसे डेढ़ मासा तक की मात्रा में दिन में तीन चार बार शहद से चाटने से छह कांस कुकर खांसी में शर्तिया लाभ करता है। बच्चों की मात्रा आधा से एक मासा तक है। रक्तस्राव में बबूल का गोंद भुना हुआ बराबर गेरू पीस कर प्रातःकाल नौ मासे खाएं। बालक के चिनग रोग में यदि बालक मूत्र करते समय रोने लगे तथा बार बार अपनी डंडी पकड़कर खींचे तो जानना चाहिए कि बालक को चिनग रोग है। उसको दूर करने का उपाय यह है कि बा, बालक बबूल के गोंद की चार पांच डली कपड़े में बांधकर पानी में भिगो दे। उस पानी में मिश्री मिलाकर दिन भर में पांच बार पिलाएं। शक्ति के लिए बबूल के गोंद को कूटकर उसे घी में भून लें। भूनने पर वह फूल जाता है। फिर उसमें दुगनी शक्कर मिलाकर थोड़ा थोड़ा रोज गोंद खाने से शक्ति आती है। आज की महत्वपूर्ण जानकारी यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्कार। Desi Ayurved.